चौथा अध्याए सूची बोले वैशे ने मंगलाचार करके यात्यारम की और अपने नगर को चला उनके थोड़ी दूर निकलने पर दंडी वेश्थारी स्यत्यनारण ने उनसे पूछा हे सादू तेरी नाव में क्या है? अभी मानी वनी खस्ता हो बोला हे दंडी आप क्यों पूछते हो क्या धनलेने की इच्छा है? मेरी नाव में तो बेल और पत्ते भरे हैं वेश्या का कठोर वचन सुनकर भगवान ने कहा तुम्हारा वचन सत्य हो दंडी ऐसा कहकर वहां से दूर चले गए और कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैट गए दंडी के जाने पर वेश्या ने नित्या किरिया करने के बाद नाव को उठी देखकर अजंबा किया और नाव में बेल पत्ते आदी देखकर मूर्चित हो जमीन पर गिर पड़ा फिर मूर्चा खुलने पर अत्यान शोक प्रकट करने लगा तब उसका दामाद बूला कि आप शोक न करें यह दंडी का श्राब है अत्या उनकी शरण में चलना चाहिए तब ही हमारी मनो कामना पूरी होगी तामाद के वचन सुनवे दंडी के पास पहुचा रत्यान भक्तिभाव से नमस्कार करके बोला मैंने जो आप से सत्ते वचन कहे थे उनको शमा करो ऐसा खेकर महान शोका तुर हो रोने लगा तब दंडी भगवान बोला हे वनिक पूत्र मेरी आग्या से बार बार तुम्हें दुख प्राप्त हुआ है तु मेरी पूजा से विमुख हुआ सादो बोला हे भगवान आपकी माया से मोहिद भ्रह्मा आधी भी आपके रोप को नहीं जानते तब मैं अज्यानी कैसे जान सकता हूँ आप प्रसन हो ये मैं सामर्ते के नुसार आपकी पूजा करूँगा मेरी रक्षा करो पहले के समान नोका में धन भर दो उसके भक्ति उक्तवचन सुनकर भगवान प्रसन हो उसकी इच्छा नुसार वर देकर अंतरधान हो गए तब उन्होंने नाव पर आकर देखा कि नाव धन से परिपून है और वे भगवान सितनायन का पूजन कर साथी हो सहित अपने नगर को चला अब अपने नगर के निकट पहुचा तब दूद को घर बेजा दूद ने सादू के करचा उसकी स्त्री को नमसकार कर काहा कि सादू अपने दामाद सहित इस नगर के समी पा गए है ऐसा वचन सुन सादू की स्त्री ने बड़े हर्ष के साथ सत्त देव का पूजन कर पुत्री से कहा मैं अपने पती के दर्शन को जाती हूँ तुकारे पूण कर शीक रा माता के ऐसे वचन सुनकर कलावती प्रसाद छोड़कर पती के पास गई प्रसाद की अवग्या के कारण सत्त देव ने रुष्ठ हो उसके पती को नाव सहित पानी में डूबो दिया कलावती अपने पती को ना देखकर रूती हुई जमीन पर गिर गई इस तरह नोका को डूबा हुआ तथा कर्ण को रोता देख सादू दुखित हो बोला हे प्रभू मुझ सेया मेरे परिवार से जो भूल हुई है उसे शमा करो उसके दीनवचन सुनकर सत्यदेव प्रसन हो गए और आकाशवानी हुई है सादू तेरी कन्या मेरे प्रसाद को छोड़ कर आई है इसलिए इसका पती अद्रश्य हुआ है यदि वे घर चाकर प्रसाद खाकर लोटे तो उसे पती अवश्य मिलेगा ऐसे आकाशवानी सुनकर करलावती ने घर पहुच कर प्रसाद खाया फिर आकर पती के दर्शन किये बश्याद सादू ने बंदू बांद हो सहित सत्यदेव का विधिपूरवक पूजन किया उस दिन से वह पूर्णेवा को सत्यनारण का पूजन करने लगा फिर इस लोग का सुख भोग कर अंतने सर्व लोग को कया पूलो सत्यनारण भगवान की जै